नमस्कार, आप सभी का Study Mentor पर स्वागत है। बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के 64th की नोटिफिकेशन आ चुकी है, जैसा कि हम सभी जानते हैं। और सबसे ज़रूरी ये हो जाता है कि हम कौन सी किताबों को फॉलो करें, जो प्रिपरेशन की हमारी स्ट्रेटजी में कौन-कौन सी किताबें शामिल होती हैं। तो बहुत सारे लोगों का बहुत सारा आपको व्यू मिल रहा होगा कि हाँ ये किताब पढ़नी चाहिए, ये नहीं पढ़नी चाहिए। बहुत सारे व्यूज़ होंगे आपके पास, मैं जानता हूँ डेफिनेटली, और कन्फ्यूज़न भी काफ़ी सारे होंगे। मैं आपको कुछ बुक्स आज सजेस्ट करूँगा। काफ़ी लिमिट बुक्स है, मैं बहुत ज़्यादा किताबों के पीछे नहीं भागता हूँ, काफ़ी ज़्यादा किताबें नहीं लेनी हैं, कम किताबें हैं, ठोस किताबें हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें पढ़ें, बेहतर ढंग से पढ़ें और पॉसिबल हो तो उन्हें बार-बार पढ़ें। पॉसिबल क्या हो मतलब आपको तो आयोग का जब आप PCS के अधिकारी का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको थोड़ा टाइम तो देना ही पड़ता है, तो उन्हें बार-बार पढ़े। और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हमारा जो ग्रुप है BPSC MENTOR, वहाँ पे भी आपको मिलती है, जो जो कुछ टॉपिक्स पे बहुत अच्छे इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं, तो उन्हें आप प्रीफर्ड कर सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा उपयोगी लगे या किसी टॉपिक पे आपको यूजफुल लग रहे हैं तो आप हमारे ग्रुप BPSC MENTOR पे देख सकते हैं, या वहाँ पे अपलोड, अपलोड, अ, की जाती है लगातार, तो आप उसे देख सकते हैं कि हाँ ये मेरे लिए उपयोगी है या नहीं है। ठीक है, तो आज का वीडियो हम बेसिकली इन्हीं सब कॉन्टेक्स्ट में बात करने वाले हैं कि किताबें हमें कौन-कौन सी फॉलो करनी चाहिए। रूम में किताबों की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ानी चाहिए कभी भी, क्योंकि वो फिर मानसिक तनाव का रीज़न बन जाता है, हम उसे पढ़ भी नहीं पाते हैं और वो अनावश्यक जो है रूम में पड़ा रहता है। तो आज का वीडियो हम इसी पे करेंगे पूरी तरह से। जो ये किताबों की सूची है ये मेरे व्यक्तिगत विचार हैं, मैं जैसा अनुभव करता हूँ और मैंने जिस आधार पे Prelims क्वालिफाइड किया या मेंस क्वालिफाइड किया या इंटरव्यू दिया है, तो ये सारे अनुभव पे मेरे आधारित है। और मैं चाहूँगा कि आप सब इन किताबों को एक बार देख लें, अगर आपको उपयोगी लगे तो ले लें, या मैंने Amazon का भी लिंक आपको अवेलेबल करा दिया है कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में भी, आप वहाँ से भी जाकर online buy कर सकते हैं। या अगर आप घर, घर पे, अ, घर से आपके मार्केट नज़दीक है तो आप जाके डेफिनेटली वहाँ से बाई कर लीजिएगा, जो भी आपको ज़्यादा उपयुक्त लगे। ठीक है, चलिए शुरू करेंगे। उससे पहले अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। BPSC से रिलेटेड हम काफ़ी सारे वीडियो बनाने वाले हैं जो कि आपको फ्यूचर में उपयोगी रहेगा। ठीक है, नीचे यहाँ सब्सक्राइब का बटन होगा, टिक कर दें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको जो है रिसेंट अपडेट मिलता रहेगा। बेल आइकन को दबा दें, अपडेट मिलेगा। चलिए, और आप हमारे ग्रुप जो BPSC है फेसबुक पे, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। BPSC MENTOR GROUP आप सर्च मारेंगे फेसबुक पे मिल जाएगा। विश्वास कीजिए काफ़ी अच्छा ग्रुप है, आपको किसी तरह की कोई समस्या यहाँ पे नहीं होगी, किसी तरह की निगेटिविटी या पार्टी पॉलिटिक्स आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी। इच्छा हो ज्वाइन कीजिए, अगर ख़राब लगे तो आप लीव कर सकते हैं ग्रुप को कभी भी, जब आपकी इच्छा हो ग्रुप को छोड़ के आप जा सकते हैं। ठीक है, लेकिन एक बार ज्वाइन करके देखिए। चलिए शुरू करते हैं। किताबों की सूची हम देखते हैं, काफ़ी आराम से बैठिए और एक साथ में पेज और पेन जो है लेकर बैठिए, ताकि पेज पे आप कुछ चीज़ें काम का नोट कर ले या स्क्रीनशॉट पॉज करके भी ले सकते हैं। लेकिन चूँकि मैं टैब पे ये वीडियो बना रहा हूँ तो आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन मैं मैं लिखूँगा तो उसमें थोड़ी दिक्कत आ सकती है, लेकिन जो है आप सुनेंगे बिल्कुल स्पष्ट रूप से, आप उसे लिख लें या स्क्रीनशॉट ले लें, जैसे आपको उपयुक्त लगे। चलिए शुरू करते हैं। टोटल मैंने इसे जो सब डिवीज़न किया है वो लगभग दस सेक्शन में किया है, ठीक है। दस सेक्शन में इसे मैंने सब डिवीज़न करके और उसके अनुसार पे उसमें सभी में सब डिवीज़न्स भी होंगे, तो उसके आधार पे मैंने किताबों की एक आपको बेसिक जो सबसे अच्छी किताबों की सूची हो सकती है वो कम से कम आपको मैंने प्रोवाइड करने की कोशिश की है कि कम से कम किताबों में आपका काम हो जाए। Prelims में आपको टॉप नहीं करना है, ये आप समझ लीजिए कि जो दस विषय हैं दस का दस किसी का भी अच्छा नहीं होता, जो दस सेक्शंस हैं तो किसी का अच्छा नहीं होता, ये बात जान लीजिए आप। ये मत सोचिए कि हाँ मेरा साइंस बहुत वीक है या मेरा पॉलिटी बहुत वीक है या इकोनॉमिक्स बहुत बहुत ज़्यादा वीक है या मैथ बहुत ज़्यादा वीक है तो मेरा Prelims नहीं होगा, ये नहीं सोचना है, क्योंकि जिसका मैथ अच्छा है उसका हो सकता है हिस्ट्री बहुत बुरा हो, Geography बहुत बुरा हो। तो आपको मध्यम मार्ग लेके चलना है कि जो बेहतरीन है आपके विषय उसमें आप काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छा करें, ठीक है, और जो एवरेज है उसमें एवरेज करें, जो पुअर है उसमें पुअर करें। लेकिन पाँच छः ऐसे सब्जेक्ट होने चाहिए दस में से जिसमें आपका आपकी पकड़ बहुत बेहतरीन हो, मतलब कि उसमें आपके क्वेश्चन आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स उसमें गेन करने की स्थिति में हो, ठीक है, ये बात होनी चाहिए। सबसे जो BPSC का इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो है हिस्ट्री और Geography, ठीक है। यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। हिस्ट्री में आप किसी भी साल का पेपर उठा लो, आपको 30 से 35, एक साल मिनिमम 28 आया था, अदरवाइज हिस्ट्री से हमेशा 30 से 35 क्वेश्चन आता रहा है, 35 प्लस भी हुआ एक दो बार, सैंतीस अड़तीस भी आया। तो हिस्ट्री आपका डेफिनेटली अच्छा होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से आप समझ सकते हैं कि 20% से ज़्यादा क्वेश्चन, 20 से 25% यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो हिस्ट्री आपका डेफिनेटली अच्छा होना चाहिए, आपको हिस्ट्री पे बहुत अच्छे से वर्क करना पड़ेगा। ये आप एकदम मतलब कि ध्यान में रखो इस चीज़ को कि हिस्ट्री Geography आप नहीं छोड़ सकते, ये आपको मजबूत करना पड़ेगा। मैं बताऊंगा कैसे मजबूत करना है। घर पे भी बैठे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आ, इसके सोर्सेज हैं काफ़ी ज़्यादा, फेसबुक पे भी है, यूट्यूब पे भी है, वहाँ से आप इसकी उपयोगिता बना सकते हैं, अपने लिए उपयोगी बना सकते हैं इन सोर्सेज को, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहली चीज़ की हिस्ट्री में हम जानते हैं कि तीन सेक्शंस होते हैं, ठीक है। एक तो होती है एंशिएंट हिस्ट्री, ए एच कह सकते हैं इसको, मेडाइवल हिस्ट्री, और एक होती है Modern History, तो इसको एम ओ डी लिख देते हैं, ठीक है। एंशिएंट और मेडाइवल हिस्ट्री में आपको केवल और केवल एन सी ई आर टी की जो इलेवेंथ की किताबें हैं, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की, आप उसको देख लीजिएगा, केवल इसी को पढ़ना है।
इसमें बेसिक चीज़ें हिस्ट्री की दी हुई है, आपका जो फंडामेंटल क्वेश्चंस है यहाँ से हो जाता है, ठीक है। मेडाइवल में क्या करना है, मेडाइवल में दो चीज़ें आपके पास, दो सोर्सेस हैं, सॉरी मॉडर्न में दो चीज़ें हैं, इसमें से आपको केवल एक लेना है। या तो आप स्पेक्ट्रम ले लीजिए, ये सिविल सर्विसेज के स्टूडेंट भी प्रेफर करते हैं क्योंकि Modern History का जो BPSC का क्वेश्चन होता है वो थोड़े स्टैंडर्ड का होता है, उसमें स्टैंडर्ड अच्छा खासा होता है। तो या तो आप स्पेक्ट्रम पढ़ लो, या दृष्टि का जो बुक आई है अलग अलग सब्जेक्ट वाइज, उसकी भी हिस्ट्री की एक बुक आती है, तो या तो आप दृष्टि की हिस्ट्री की बुक ले लो। ये आप दोनों में से कोई एक, ये दृष्टि लिखा हुआ है, चूँकि टैब पे लिखने में दिक्कत हो रही है थोड़ी सी, मेरी हैंडराइटिंग इतनी भी बुरी नहीं है, तो आप ये बुक फॉलो कर सकते हैं, या तो स्पेक्ट्रम या फिर दृष्टि, ठीक है। दोनों को आप मार्केट से देख लीजिए, लेकिन अगर मानेंगे, अगर केवल आप BPSC की प्रीफर प्रीफर्ड करते हैं, प्रीफर प्रेफरेंस में आप इसे रखते हैं, तो आप दृष्टि के साथ जाइएगा। अगर आप सिविल सर्विसेज का भी सोचते हैं, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन अर्थात UPSC भी सोचते हैं, तो आप स्पेक्ट्रम के साथ जाइएगा। स्पेक्ट्रम दोनों जगह काम आएगा, ठीक है। दृष्टि की बुक थोड़ी ज़्यादा फैक्चुअल है, पर अच्छी किताब है, डेफिनेटली अच्छी है, लेकिन आप अगर सिविल के लिए जा रहे हैं तो स्पेक्ट्रम के साथ जाइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो ये दोनों किताबें आपकी नियरेस्ट बुक शॉप पे भी मिलेगी और Amazon की लिंक भी मैंने दे दी है। मैं कहूँगा कि आप Amazon से ही ले लीजिएगा, कहाँ समय ख़राब कीजिएगा दुकान पे जाके, लेकिन फाइनल डिसीजन आप खुद लीजिएगा। चलिए, ये सारी चीज़ें हो गई। इसके साथ साथ आपको केवल ये करना है कि घटना चक्र का क्वेश्चन बैंक, घटना चक्र का सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन बैंक आता है, ये ध्यान रखिएगा। हिस्ट्री का अलग आता है, ज्योग्राफी का अलग आता है, इन्वायरमेंट का अलग आता है, पॉलिटी का अलग आता है, इकोनॉमिक्स का अलग आता है, ये सारे विषयों का अलग अलग आता है। तो सभी का पॉसिबल अगर नहीं है बनाना, मान लेते हैं कि आप कहेंगे कि sir history, geography, polity, economics सबके 400-300 के आसपास पेजेस हैं, इतने के क्वेश्चंस बनाना और उनका डिस्क्रिप्शन करना अपने आप में चुनौती है, डेफिनेटली चुनौती है। चार महीने तीन महीने में बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि पढ़ाई के साथ साथ सेट भी बनाने हैं, बहुत सारे काम हैं। तो मैं कहूँगा कि आप इकोनॉमिक्स का छोड़ सकते हैं, घटना चक्र का मत लीजिएगा, इकोनॉमिक्स का छोड़ दीजिएगा। हिस्ट्री ज्योग्राफी तो डेफिनेटली आपको लेना चाहिए, ठीक है, ये दोनों तो ज़रूर ले लीजिएगा क्योंकि ये सबसे मेजर है। इन्वायरमेंट भी ले लीजिएगा क्योंकि इन्वायरमेंट का साठ सत्तर पेज में ही रहता है, तो वो कर सकते हैं आप, ठीक है। तो इसके साथ एक घटना चक्र करना ही करना है, ठीक है। लूसेंट तो खैर है ही आपके पास, अगर समय मिले, अगर समय मिलता है तो लूसेंट से कुछ क्वेश्चंस, कुछ सेक्शंस कर लीजिएगा। लाइक एंशिएंट हिस्ट्री के जो फैक्ट्स हैं वो लूसेंट से कर लीजिएगा, मेडाइवल हिस्ट्री के जो फैक्ट्स हैं उसे आप कर लीजिएगा। मेडाइवल में एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, मेडाइवल हिस्ट्री का जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पे वो क्या पूछते हैं कि ज़्यादातर क्या क्वेश्चन पूछेंगे कि जो दिल्ली सल्तनत है उसमें कोई अगर पद था, राजा के साथ जो सहयोगी पद होता था, वजीर या जो रक्षा विभाग संभाल रहा है या जो अस्तबल का या अस्पताल का या जो कृषि विभाग संभाल या कोई भी विभाग जो संभाल रहा, उस पद पे बैठे पदाधिकारी को किस नाम से जाना जाता था। आप पुराने प्रश्न उठाइए, आपको यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो उसके जैसे दीवाने खैरात जो है इसके पहले BPSC में आ चुका है, और भी बहुत सारे जो क्वेश्चंस है वो आ चुके हैं। इस बार भी एक बलबन से संबंधित क्वेश्चन था, तो हर बार ऐसा क्वेश्चन होता ही होता है, तो इसको एक बार देख लीजिएगा। मुगल में भी देख लीजिएगा कि मुगल के समय जो है कौन सा पद क्या काम करता था, ठीक है। एंशिएंट में भी जैसे मौर्य है, गुप्त है, इनमें जो है किस पद पे बैठ बैठे पदाधिकारी को क्या कहा जाता था। ये इसके पहला जो साठ से बासठ हुआ था BPSC में, वहाँ पे मौर्य से आई थिंक एक क्वेश्चन था। तो इस सब इस सबसे रिलेटेड जो भी पद हैं उनको एक बार अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो इतना ही करना हिस्ट्री में, ज़्यादा किताबों के मतलब कि ज़्यादा किताबों की संख्या नहीं है। हिस्ट्री में थोड़ी ज़्यादा इसलिए हो रही है क्योंकि हिस्ट्री आप समझ सकते हैं कि यहाँ से लगभग तीस से पैंतीस क्वेश्चन हैं, तो आप समझ सकते हैं थोड़ी यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आपको भी पता है कि BPSC में हिस्ट्री का सेक्शन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं हम Geography में। पहली बात कि Geography में केवल और केवल एक किताब पढ़नी है, वो है महेश कुमार बर्नवाल सर की। ये अभी वर्तमान में एसएसपी हैं पुडुचेरी पुलिस सर्विस, जो UPSC का एग्जाम होता है उसमें ग्रुप बी सर्विसेज भी होती हैं, तो इन्हें पुडुचेरी पुलिस सर्विस मिला है जो, तो ये वहाँ पे अभी एसएसपी हैं। उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार के आसपास सर का सिलेक्शन हुआ था, तो अभी वहाँ पे, लेकिन इन्होंने बाद में कुछ कारणों से जो है इन्होंने बाद में ज्वाइन किया था। तो सर एसएसपी हैं अभी महेश कुमार बर्नवाल सर, तो इनकी किताब बहुत अच्छी है, Geography ऑप्शनल भी पढ़ाते थे मुखर्जी नगर में, तो इनकी किताब बहुत अच्छी है। किताब का नाम है समग्र भूगोल, हिंदी में समग्र भूगोल बोलते हैं इसे। मैंने लिंक दे दिया है इसका भी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। समग्र भूगोल इसे बोलते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में इसको बोलते हैं कॉम्प्रिहेंसिव Geography. तो ये किताब आप डेफिनेटली ले लीजिएगा। ये इसमें क्या है कि इसमें जो फंडामेंटल्स Geography है वो भी दिया हुआ है, जो बेसिक होता है जैसे ग्रह नक्षत्र या आकाशगंगा है या जो भी चट्टानों के प्रकार हैं, ये सारे चीज़ें इसमें दी हुई है। उसके साथ साथ इसमें जो वर्ल्ड Geography है वो भी दिया गया। आपको याद होगा कि सिक्सटी थर्ड के Prelims में एक पूछा था कि कॉफ़ी के निर्यातक के लिए बंदरगाह, तो उस किताब में ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। जब आप दक्षिण अमेरिका का भूगोल उसमें खोलेंगे और जब ब्राज़ील में जाएंगे तो ब्राज़ील का उस शहर का नाम उसमें दिया हुआ है नोट्स में। तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बिल्कुल वहाँ से आपको मिलेगा, किताब से आपको बहुत सारी जो वर्ल्ड Geography का सेक्शन भी है वहाँ से उसको कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। इंडियन Geography भी दिया हुआ है इस किताब में Mahesh Barnwal में, और इन्वायरमेंट सेक्शन भी दिया हुआ है, एग्रीकल्चर Geography, सभी सेक्शंस में अच्छी खासी किताब है, ये बहुत अच्छी किताब है, इसको ले लीजिए। इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। अगर बहुत ज़्यादा मन करे किताब पढ़ने का तो नाइन्थ टेंथ की Geography जो इंडियन Geography पे बेस है एनसीईआरटी की, वो कर लीजिएगा अगर मन करे तो, अदरवाइज कोई ज़रूरी नहीं है, इससे काम आपका चल जाएगा। इन्वायरमेंट में अलग से कुछ नहीं करना है, Mahesh Barnwal में ही इन्वायरमेंट का सेक्शन है, उसी को पढ़ना है, ठीक है। और क्वेश्चन बैंक बस दोनों का घटना चक्र का ले लीजिएगा, अलग अलग आता है, ये चीज़ याद रखिएगा। मैंने पिछले साल का जो वीडियो बनाया था उसमें बहुत से स्टूडेंट का मैंने कमेंट देखा था, सर घटना चक्र एक ही आता है, एसएससी का आता नहीं, ये नहीं, एक UPSC और PCS स्पेशल सब्जेक्ट वाइज घटना चक्र आता है, तो उसको आपने लेना है, Geography का भी लेना है और इन्वायरमेंट का भी लेना है, ठीक है। इसके क्वेश्चंस आप बना जाइएगा, उसमें क्वेश्चन के साथ साथ वो डिस्क्रिप्शन भी देते हैं, तो आपका काम वहाँ से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इतना करना है। एटलस देखिए, Geography में एटलस इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन अगर आप पढ़ सकते हैं तो थोड़ा सा, थोड़ी सी जो है उस पर समय देकर जो इंडिया में लेक्स हैं या रिवर्स हैं उनका थोड़ा सा लोकेशन देख लीजिएगा। जैसे साठ बासठ में इन्होंने तेल नदी का पूछ दिया था, तो ये उड़ीसा में है। तो इस तरह की थोड़ी सी जो अपवाह प्रणाली है भारत की, जो ड्रेनेज पैटर्न है नदियों का, कौन सी नदी किसकी सहायक नदी है, इस टाइप के प्रश्न थोड़ा सा अपने से कुछ चीज़ों पे नोट्स बना लीजिएगा। हम ग्रुप में भी वैसे प्रोवाइड कर देते हैं, आप ग्रुप से जुड़े रहिएगा, वहाँ पे आपको इस इनसे रिलेटेड मैं तुरंत ही पोस्ट डाल दूंगा या आपको मिल भी जाएगी, ठीक है। तो ड्रेनेज पैटर्न में थोड़ा सा एक क्वेश्चन वहाँ से फंसने की, या नदी पर नदी घाटी परियोजना है, इस सब टाइप के क्वेश्चन डेफिनेटली वो पूछते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको घटना चक्र में मिल भी जाएगा वैसे जब आप क्वेश्चन बैंक सोल्व करेंगे तो, ठीक है। और कोशिश करें कि एक एटलस जो है आप रखिएगा, वो कोई सा भी हो सकता है एटलस, जो भी आपको ठीक लगे मार्केट से एक ले लीजिएगा, एक बार थोड़ा थोड़ी सी पलट लेंगे तो आपके लिए बेहतर है। या रूम में ऐसा कीजिएगा कि एक भारत का और एक वर्ल्ड का जो फिजिकल है, फिजिकल मैप आता है और एक पॉलिटिकल मैप आता है, उनका जो है मैप लगा लीजिएगा रूम में तो अच्छा रहेगा। थोड़ा सा कभी-कभी नज़र उस पर पड़ता रहेगा तो आपको फ़ायदा होगा। तो केवल और केवल इतना ही Geography में करना है, बहुत ज़्यादा नहीं भटकना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पॉलिटी में क्या करना है कि पॉलिटी में बहुत से किताबें हैं। देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो परीक्षा वाणी की किताब आती है, बहुत अच्छी किताब है ये, Prelims स्पेशल किताब है ये सब, परीक्षा वाणी। और दूसरी आती है लक्ष्मीकांत सर की, ठीक है। तो जो लक्ष्मीकांत सर की किताब है ये UPSC के Point of View से भी है और स्टेट PCS के भी Point of View से। अगर आप दोनों सोच रहे हैं तो आप लक्ष्मीकांत सर के साथ जाइए। अगर आप केवल PCS के लिए अभी फोकस्ड हैं या चाहते हैं कि PCS के Point of View से ही केवल पढ़ूं तो आप परीक्षावाणी ले लीजिए, काफ़ी रहेगा। ठीक है, क्योंकि पॉलिटिक्स से आप देख ही रहे हैं बहुत ज़्यादा BPSC क्वेश्चन नहीं पूछती है, अगर पूछती भी है तो बहुत ज़्यादा फैक्चुअल होती है। अगर इन दोनों को आप नहीं कर सकते हैं या फिर किसी तरह की दिक्कत आ रही है आपको, तो आप चाहें तो लूसेंट से भी काम चला सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत आएगी। मैं कहूँगा कि आप परीक्षावाणी के साथ जाइएगा अगर PCS की तैयारी करें। अगर लक्ष्मीकांत पढ़ा है पहले से तो कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर लक्ष्मीकांत नहीं पढ़ा है और चाहते हैं कि BPSC केवल ओरिएंटेड रहूं तो परीक्षावाणी के साथ जाइएगा, क्योंकि लक्ष्मीकांत को आपको पढ़ने में कम से कम एक महीने का समय लगेगा, क्योंकि काफ़ी मोटी किताब है और टाइम टेकन किताब है, तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। परीक्षावाणी में फैक्चुअल है तो आप इसको जो है बहुत सी चीज़ें स्किप कर सकते हैं, लेकिन लक्ष्मीकांत के सर लक्ष्मीकांत सर के किताब के साथ ये है कि आपको थोड़े वर्क भी करने पड़ेंगे, पॉइंट वाइज दिए हुए हैं लेकिन कुछ चीज़ों पे आपको थोड़ी सी अपनी मेहनत भी करनी पड़ेगी। तो ये चीज़ें हैं। इसके साथ साथ घटना चक्र की क्वेश्चन बैंक ले लीजिएगा, अच्छा रहेगा। ठीक है, इतना ही करना है, इससे ज़्यादा नहीं जाना है, बहुत ज़्यादा नहीं फैलना है। कोई एक लेना है इसमें से, लूसेंट तो है ही खैर एक्स्ट्रा जो लास्ट में इसको रिवीजन के लिए आप यूज़ कीजिएगा, लास्ट में किताबें नहीं पढ़ सकते तो एक बार लूसेंट से गो थ्रू हो लीजिएगा, बीस पच्चीस पेज है, तुरंत पलट के एक दो दिन में आप पढ़ लीजिएगा उसको। तो परीक्षावाणी या लक्ष्मीकांत, लक्ष्मीकांत नहीं पढ़े हैं तो बिल्कुल मत लीजिएगा, पढ़ लिए हैं तो ठीक है, तो फिर कोई किताब मत लीजिएगा, लक्ष्मीकांत को दो तीन बार रिवाइज कर लीजिएगा। अदरवाइज नए स्टूडेंट है बिल्कुल तो परीक्षावाणी लीजिए, क्योंकि लक्ष्मीकांत पढ़ने में अभी टाइम लगेगा आपको। दूसरी बात, अगली बात यह है कि इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन BPSC का कभी बहुत ज़्यादा आ जाता है, बहुत ज़्यादा मतलब कि बीस पच्चीस, कभी बहुत कम आ जाता है, कभी बिल्कुल नहीं आता है, ये भी चीज़ें हैं। तो छप्पनवीं उनसठवीं में हमने देखा था बहुत ज़्यादा क्वेश्चन था, उसके बाद इन्होंने कम कर दिया है। तो इकोनॉमिक्स में केवल एक चीज़ करना है आपने, लूसेंट, लूसेंट का इकोनॉमिक्स सेक्शन पढ़ लीजिएगा, काम चल जाएगा। ठीक है, इसके साथ साथ आपको क्या करना है, तो इसके साथ साथ अगर आप चाहें तो किताबें ले सकते हैं, किताबें सजेस्ट करने के लिए बहुत सारी किताबें हैं, पर मैं चाह रहा हूँ कि इससे बचे, क्योंकि आप लूसेंट कर लीजिए और साथ के साथ अगर ज़्यादा पढ़ने का मन कर रहा है तो आप अतिरिक्तांक ले लीजिएगा प्रतियोगिता दर्पण का। एक अतिरिक्तांक में भी दो वेराइटी है, एक मोटी अतिरिक्तांक आती है और एक पतली आती है इकोनॉमिक्स की। पतली आती है एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास, मैंने अभी हाल ही में लिया था इसे, सिक्सटी थर्ड के Prelims के समय, मई तक वो अपडेटेड था, मई 2018 तक। तो ये हर साल बजट के बाद एक आता है और एक फिर जुलाई अगस्त के आसपास, यही मई वाला ही आपको मिलेगा अभी मार्केट में। तो 125 इस पर प्रिंट था, अभी ये मुझे पता याद नहीं है, शायद 100 के आसपास इन्होंने या 90 के आसपास मुझे दिया था। तो पतली वाली लीजिएगा, मोटी वाली बहुत ज़्यादा हो जाएगी, वो आप पढ़ नहीं पाइएगा, बहुत टाइम ले लेगा। और इसमें लास्ट में क्वेश्चंस भी काफ़ी सारे प्रैक्टिस के लिए वो दे देते हैं, मुझे लगता है कि पाँच छः सौ क्वेश्चन थे उसमें लास्ट में प्रैक्टिस के लिए। तो आप ये ले लीजिएगा, अच्छा रहेगा। अतिरिक्तांक आप पढ़ सकते हैं, इसमें जो मिनरल्स हैं, जैसे आप देखिएगा तो खनिज से हर साल एक दो क्वेश्चन BPSC में होता है कि इस खनिज का प्रोडक्शन कौन सा देश सबसे ज़्यादा कर रहा है या कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, या भंडार किसके पास, संचित भंडार किसके पास सबसे ज़्यादा है। तो ये सब क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएगा और जो बेसिक है इकोनॉमिक्स का वहाँ से यहाँ से आप कवर कर सकते हैं। तो Prelims के लिए आप ये दो चीज़ें फॉलो कर सकते हैं, इतना सफिशियंट रहेगा। देखिए बुक्स तो रमेश सिंह की भी है, बुक्स लाल सर की भी है, एस एन लाल की किताब भी आती है और रमेश कुमार सर की भी बुक, रमेश सिंह सर की बुक भी आती है, लेकिन आप कर नहीं पाइएगा और उतना क्वेश्चन BPSC पूछता भी नहीं है, तो आप बहुत ज़्यादा समय मत बर्बाद कीजिए, इससे काम आपका बड़े आराम से स्मूथली चल जाएगा। ठीक है, घटना चक्र अगर मन हो तो ले लीजिएगा, बना सकते हैं तो बनाइएगा, अदरवाइज आप स्किप इकोनॉमिक सेक्शन में कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब थोड़ा स्मूथली खींचते हैं, काफ़ी टाइम हो चुका है। बिहार स्पेशल की बात करें तो बिहार स्पेशल में आप क्या कीजिएगा कि एक तो रिपब्लिका की आती है, दूसरी केबीसी नैनो की आती है, इनमें से कोई एक किताब ले लीजिएगा। 15 से 20 क्वेश्चन यहाँ से होते हैं, तो आप इनमें से कोई सा भी एक ले सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा लूसेंट भी आती है, तो लूसेंट भी आप ले सकते हैं, लूसेंट भी सही है, लूसेंट भी ले सकते हैं। एक बार देख लीजिएगा मार्केट में जो आपको सही लगे, इनमें से कोई सा भी एक ले लेना है। रिपब्लिका दिल्ली की एक कोचिंग है, इनका बनाया हुआ है, मार्केट में मिल जाए तो ठीक है, अदरवाइज आप केबीसी नैनो ले सकते हैं या लूसेंट ले लीजिएगा, या विवास पनोरमा भी आप ले सकते हैं, विवास पनोरमा की भी आती है, वो भी ठीक है। ठीक है, करंट अफेयर्स में देखिए ये फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछते हैं BPSC. विजन मानता हूँ अच्छी है, पर विजन UPSC के लिए ज़्यादा है, इनसाइट UPSC के लिए ज़्यादा है। अगर आप पढ़ते हैं वो तो BPSC से में उससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि BPSC फैक्चुअल पूछती है, सीधी सी बात है। तो इसमें आपको या तो प्रतियोगिता दर्पण उपयोगी रहेगा, या घटना चक्र उपयोगी रहेगा, या फिर एसपीडी, या एक और आती है समसामयिकी महासागर, समसामयिकी महासागर, ये अरिहंत पब्लिकेशन की है। तो इन चारों में से कोई एक, ठीक है, कोई एक लेना है। और मार्केट में बहुत सारे ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस के लिए आते हैं करंट अफेयर्स की, इसको कर लीजिएगा। या यूट्यूब पे भी बहुत सारे चैनल्स की वीडियो आती है करंट अफेयर्स से रिलेटेड, जैसे स्टडी आईक्यू की है या अदर बहुत सारे चैनल्स की आती है। तो आपको जो ठीक लगे उसमें मंथली वीडियो जो आती है या वीकली आती है उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। इतना ही करना है केवल इसमें। चलिए आगे आते हैं। साइंस सेक्शन में देखिए बहुत सी किताबें, बहुत से लोग आपको बोलेंगे कि लूसेंट का जो सामान्य विज्ञान है उसको आप ले लीजिए, लेकिन लूसेंट के सामान्य विज्ञान बहुत मोटी किताब है, उसको मैं कहूँगा कि मत लीजिएगा। उससे ज़्यादा बेहतर है कि आप जो लूसेंट की जनरल नॉलेज की किताब लीजिएगा, लूसेंट जीके, ठीक है, जीके की किताब में ही साइंस सेक्शन होती है, उसको आप कर लीजिएगा अच्छे से, चार पांच बार पढ़ लीजिएगा। और उससे ज़्यादा अगर पढ़ना है तो आप क्या कीजिएगा कि रेलवे का एसपीडी की किताब आती है सामान्य विज्ञान, तो जो रेलवे का स्पीडी का किताब है इसको आप ले सकते हैं। ये स्पीडी में क्या है कि वो काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल दिए हैं, तो BPSC फैक्चुअल ही साइंस पूछती है, तो आप इससे कवर कर सकते हैं। लूसेंट की किताब काफ़ी है, इसमें साइंस सेक्शन दिया हुआ है, तो इसको आप पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छा है। अगर समय मिले या मन करे तो घटना चक्र का क्वेश्चन बैंक भी आता है साइंस का, सामान्य विज्ञान करके घटना चक्र का क्वेश्चन बैंक, ठीक है, यूपीएससी PCS वाला, उसको भी बना सकते हैं। लेकिन अगर 20 से 25 क्वेश्चन यहाँ से होते हैं, 25 के आसपास, तो आप चाहें तो घटना चक्र भी कर लीजिएगा तो बेहतर रहेगा। ये दो किताबें आपको फॉलो करनी है और क्वेश्चन बनाने हैं ज़्यादा से ज़्यादा। मिसलेनियस सेक्शन जो विविध होते हैं कि भारत में प्रथम या खेल में कौन सा खेल से कौन सा ट्रॉफी जुड़ा हुआ है, किसको कौन सा पुरस्कार, कौन सा पुरस्कार किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है या किसको कौन सा पुरस्कार कब मिला, तो ये इसके लिए आप केवल लूसेंट पढ़िएगा और कुछ नहीं, ओनली एंड ओनली लूसेंट, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। मैथ और रीजनिंग सेक्शन में अभी थोड़ी सी ट्रेंड चेंज हुई है। साठ बासठ में इन्होंने क्वेश्चन तो टफ रखा था, पर थोड़ा सा वहाँ पे वहाँ से वो लिबरल होना शुरू हुए हैं। सिक्सटी थर्ड में इन्होंने जनरल जो मैथ होता है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का Point of View से, उससे रिलेटेड क्वेश्चन इन्होंने ज़्यादा पूछ दिया था। तो आप जो बेसिक मैथ्स है, टाइम एंड डिस्टेंस है, या फिर जो पानी टंकी वाला क्वेश्चंस होते हैं वो, या परसेंटेज है, एवरेज है, तो इन सबको एक बार कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा, ठीक है। और बहुत ज़्यादा इस पर काम करने की जरूरत नहीं है, दस क्वेश्चन आते हैं। अगर आपका मैथ बहुत ज़्यादा वीक है तो आप इसको इसको छोड़ भी सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो डेफिनेटली कर लीजिएगा, ठीक है।
चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि प्रीवियस पेपर्स, ये क्या करना है कि एक पब्लिकेशन आती है यूथ कंपटीशन, इसकी क्वेश्चन बैंक BPSC की बहुत अच्छी है, आप डेफिनेटली ले लीजिएगा। इसमें क्वेश्चन के साथ साथ ना इतना अच्छे से डिस्क्रिप्शन दिया है कि आपको बहुत फ़ायदा होगा, तो ये ज़रूर आप बनाइएगा। इसको यूथ कंपटीशन का ऑनलाइन मिल जाता है, मैं लिंक दे दिया हूँ Amazon का, आप वहाँ से बाई कर लीजिएगा या फिर अपने नियरेस्ट बुक शॉप से जाकर ले सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। या इसके साथ साथ आपको अगर ज़्यादा मन करे क्वेश्चन बैंक बनाने का तो आप UPSC का या PCS का जो फैक्चुअल क्वेश्चन है वन लाइन में, बहुत ज़्यादा डेप्थ UPSC का क्वेश्चन मत कीजिएगा। जो UPSC या अदर PCS है, यूपी का है या उत्तराखंड का, जैसे उत्तराखंड से इस बार सत्रह अठारह क्वेश्चन ऐसा माना जा रहा है कि सत्रह अठारह के राउंड में क्वेश्चन माना क्या जा रहा है, वो प्रूफ के साथ भी आया था मार्केट में कि उत्तराखंड PCS के सत्रह अठारह क्वेश्चन लगभग सीधे सीधे BPSC में पूछा गया था। तो वो क्वेश्चन लड़ने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि क्वेश्चन वो नया कहाँ से लाएंगे, कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो कहीं ना कहीं से लड़ेगा ही लड़ेगा। तो आप कुछ PCS के क्वेश्चन जैसे UPPCS है या उत्तराखंड PCS है, तो इनके क्वेश्चन बैंक अगर आपके पास है तो आप बना लीजिएगा। जितना क्वेश्चन बनाएंगे उतना ही अच्छा रहता है। या फिर मार्केट से भी यूथ वाला जो है UPPCS का आप ले सकते हैं, तीन सौ के अराउंड का है, मैंने खुद भी पता किया था, अभी मैं, मैं भी हो सके तो मैं भी लूँगा। तो ये UPPSC का आप ले सकते हैं, ठीक है। या अगर घटना चक्र बना जाएंगे सभी का तो ज़रूरत नहीं है, वैसे आप स्किप कर सकते हैं। या यूथ कंपटीशन BPSC तो डेफिनेटली आप ले लीजिएगा। उसके साथ साथ जो सेट्स होते हैं मार्केट में, जो कोचिंग्स के सेट्स आते हैं, हम अपने ग्रुप में भी पिछली बार कम से कम दस से ज़्यादा BPSC MENTOR में हमने प्रोवाइड किया था, तो आप वहाँ से भी ग्रुप में भी कुछ स्टूडेंट प्रोवाइड करते हैं, हमारे पास भी उपलब्ध होता है तो एडमिन पैनल भी आपको प्रोवाइड कर देती है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं या मार्केट से भी उठाकर आप रूम पे प्रैक्टिस ओ एम आर सीट पे डेफिनेटली कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, इतनी ही किताबें लेनी है। मोटा मोटा मोटी मुझे लग रहा है कि आठ दस के आसपास मैक्सिमम किताबें होंगी ये। तो इतना लेकर आप करिए, काम को शुरू कीजिए, तैयारी कीजिए। जो जहाँ भी दिक्कत होगा आप ग्रुप में पोस्ट कीजिए, कमेंट कीजिए, हम डेफिनेटली आपको रिप्लाई करेंगे। जो भी आपको आपकी क्वेरीज होगी उसे हम सोल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। वीडियो काफ़ी <laughs> लेंदी बन गई, काफ़ी लंबा बन गया, लेकिन बहुत काम की बातें हुई है, बहुत अच्छे से सारी चीज़ें बताई गई है, ठीक है। जल्द ही मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और BPSC MENTOR GROUP को तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।